और इसी बीच एक बड़ी खबर कानपुर से, जहां पर kalindi express पलटाने की साजिश मामले को लेकर अब एक्शन शुरू हो गया है। एटीएस ने मौके से सबूत जुटाए हैं। आपको बता दें कि देर रात मौके का एटीएस ने मुआयना किया था और कुछ सबूत जुटाए गए हैं। ट्रेन में ब्लास्ट की साजिश को नाकाम किया गया कि ये बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं, जहां पर कानपुर से बड़ी खबर, मौके पर जाकर मुआयना किया गया, रेल ट्रैक पर रखा हुआ मिला के एलपीजी सिलेंडर। चलिए सीधा रुख करते हैं कानपुर से अमित गंजू हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं, साजिश, साजिश वाली जगह पर ही मौजूद हैं हमारे साथ हमारे सहयोगी अमित, वहां से लगातार अपडेट दे रहे हैं। अमित, जरा दिखाइए क्या तस्वीरें इस वक्त आप दिखा पाएंगे। एक बड़ी साजिश को नाकाम किया है, रेल ट्रैक पर एलपीजी सिलेंडर रख दिया जाता है ताकि कोई हादसा हो। पहले भी ऐसी साजिशें हम देख चुके हैं, अभी इस खबर को लेकर क्या अपडेट?
देखिए शीनम जी, मैं आपको बताना चाहूंगा कि एक साजिश जिसके तहत एलपीजी सिलेंडर इसी ट्रैक पर, जिस वक्त News18 टीम खड़ी है, देखिए ये जो ट्रैक है इस ट्रैक पर रखा था और ड्राइवर ठीक पीछे से, मैं अपने कैमरामैन से कहूँ पहले तो पीछे का दिखाई, इस जगह से ट्रेन आ रही थी और इससे स्पीड को ड्राइवर को लगा कि कोई ऑब्स्ट्रक्ट है और उसके बाद उसने इमरजेंसी ब्रेक लगाया। इस जगह की अगर बात करें यहाँ, क्योंकि पुलिस ने लिखा है do not cross this lane, इसमें पेट्रोल के बॉटल्स मिली थी, कुछ ऑब्जेक्ट्स मिले थे, तारे मिले थी। देखिए मैं आपको दिखाना चाहूंगा, ये देखिए बैग रखा है, इसको टच हम नहीं कर सकते। देखिए क्राइम किट, ये साफ तौर पर लिखा है crime kit Shivrajpur Kanpur outer, इसके अंदर से बॉटल्स निकाली गई थी, तारे थी। और उसके बाद यही वो स्पॉट है, देखिए मैं आपको अपने कैमरा में से कहूँ, देखिए स्पॉट है जहाँ तीन बॉटल्स रखी थी, मैच बॉक्स रखा था, वायर रखी थी। और उसके बाद जब हिट किया है तो हिट करने के बाद ये आगे की तरफ बढ़ा है। और देखिए स्क्रैचेस की अगर बात की जाए, देखिए ये पूरा स्टोन एक पूरा स्क्रैच किया है, उसके बाद देखिए इन यहाँ तक कि इसकी गिट्टी तक टूटी और सिलेंडर उछल के गिरा। ऐसे में क्राइम ब्रांच की टीम, देखिए क्राइम ब्रांच की टीम जो बरेली से यहाँ पहुंची है, यहाँ मौजूद, देखिए सिलेंडर का ये देखो ऑब्स्ट्रक्ट ये पूरा ऐसा रखा है, ये पूरा लड़ता हुआ गया है, सर्कल बना बना के रखे हैं जहां जहां हम देख सकते हैं। और इसके बाद क्राइम ब्रांच के पूरे ऑफिसर्स यहाँ मौजूद हैं, सीन ऑफ क्राइम पर मौजूद हैं, ताकि ये पता लगाने का प्रयास किया जाए। देखिए आपको मैं एक चीज़ और दिखाऊंगा, ये एरो एक मार्क का एरो लगाया गया है, जिस मार्क के एरो के मैंने रेलवे के अधिकारी जिस टाइम पूरी जांच कर रहे हैं, इसको देख रहे हैं कि क्या क्या चीज़ें ऑब्स्ट्रक्ट थी। ऐसे में क्राइम विभाग के अधिकारी हमारे साथ खड़े हैं। सर आप लोग क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं, क्या चीज़ें देख रहे हैं सर?
अभी कुछ नहीं बोल सकते।
आप नहीं बोल सकते। सर क्या देख रहे हैं, अभी तक कोई चीजें सामने आई?
अभी सब देख रहे हैं, सब सामने आ जाएगी।
सर पूरी टीम आपकी लगी क्राइम ब्रांच की इसमें?
जी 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 जी।
सर किस ट्रैक तक जाएंगे आप लोग, कहां तक पैदल जाएंगे, क्या पूछताछ भी करेंगे कुछ?
पूरे एरिया में इधर जाएंगे।
तो आप देख सकते हैं क्राइम ब्रांच के सारे लोग यहाँ मौजूद हैं, क्योंकि देखिए बाइट देने के एंटाइटल नहीं। और ऐसे में एक सीन ऑफ क्राइम है, शीनम जी आपको और दिखाना चाहूंगा, मैं अपने कैमरामैन से कहूंगा अपना कैमरे का विजन उस तरफ की तरफ रखें जहां एक और सीन ऑफ क्राइम में जहां सिलेंडर उछल के गिरा। देखिए जितना हम चल रहे हैं उसके साथ साथ देखा जा सकता है कि ये कितनी दूर जाके उछला है सिलेंडर। मैं अपने कैमरामैन से कहूंगा जहां ये पुलिस के कांस्टेबल्स खड़े हैं, उस एरिया के पास देखिए, इधर ये देखिए, ये सीन ऑफ क्राइम का दूसरा एक फ्लैप लगा शीनम जी, देखिए ये देखिए शीनम, ये पूरा क्लोज कर दिया, सिलेंडर यहां आके गिरा था। ये पूरा एरिया मैं अपने कैमरामैन आशीष से कहूंगा इसको क्लोज करें। अब ऐसे में अब अधिकारियों के लिए सबसे बड़ा चैलेंज है ये पता लगाने का कि क्या फैक्ट्स हैं, ये साजिश है, शरारत है, षड्यंत्र है, क्या है, ये जांच का विषय है।
हम्म जी बिल्कुल, ये जांच का विषय है और आप जिस तरह से दिखा रहे हैं वाकई एक बड़ी साजिश यहाँ पर रची गई थी जिसे नाकाम कर दिया गया है। इससे पहले भी हमने देखा है अमित जी किस तरह से कई ऐसे मामले सामने आए जहां पर साजिश रची जाती है ट्रेन हादसों को लेकर और बाद में जांच की बात कह दी जाती है। विस्फोटक साजिश अगर हम इसे कहें तो गलत नहीं होगा। कितना नुकसान हुआ है, क्या कुछ हुआ है, कैसे ये पूरा घटनाक्रम हुआ, कैसे ये हादसा हुआ, ये भी जरा एक बार बताइएगा।
देखिए शीनम जी, मैं अपने दर्शकों जिन्होंने अभी News18 का चैनल अभी ऑन किया होगा उनको बताना चाहूंगा, इस वक्त ये जो हादसा है कल kalindi express ट्रेन के साथ करने का प्रयास किया गया, ट्रेन को डिरेल करने का प्रयास किया गया, जिसके लिए इन्हीं ट्रैक्स पर सिलेंडर रखा गया था एलपीजी का। एलपीजी का सिलेंडर देखने के बाद सामने से मैं अपने कैमरामैन से कहूँ फिर वहां दिखाइए कि सामने से ट्रेन आ रही थी और ट्रेन की रफ्तार लगभग 80 बताई जा रही है और ऐसे में सिलेंडर लड़ा है, फंसा है जाल में और उछला है। गनीमत ये रही सिलेंडर में ब्लास्ट नहीं हुआ और उसके बाद से ड्राइवर की सूझबूझ से इसको इमरजेंसी ब्रेक लगाई, क्योंकि लगभग बताया जा रहा है 12 से 1400 यात्री ट्रेन में सफर कर रहे थे। अगर ये ब्लास्ट होता तो और बड़ा हादसा हो सकता था। अब ऐसे में क्राइम ब्रांच की टीम, क्राइम ब्रांच के ऑफिसर्स, क्राइम ब्रांच की टीम एंटायर लगी है सिर्फ ये जानने के लिए कि फैक्ट्स क्या हैं। और ऐसे में जो हमारे सोर्सेज बता रहे, दो लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है पूछताछ के लिए या हिरासत में लिया कहा जा सकता है। दो संदिग्ध थे, अब उनसे क्या पूछताछ हो रही है ये सर, अब अगर सिलेंडर की बात की जाए, देखिए राइट हैंड साइड में कैमरामैन से कहूंगा दिखाइए, जहां तक कैमरे की नजर आ रही लगभग एक डेढ़ किलोमीटर तक कोई आबादी नहीं है। और अगर दूसरे छोर की दिया वहां भी आबादी नहीं है, तो सिलेंडर आया कहां से? सिलेंडर खुद चल के आएगा नहीं, किसी ने इसको लाया होगा, ऑपरेटेबल है। और ऐसे में सिलेंडर लाना, ट्रैक पर रखना, क्या शरारत है, क्या षड्यंत्र है, क्या उसके जहन में था उस व्यक्ति के जिसने यहाँ रखा, किस घटना को अंजाम देना चाह रहा था। इसी तरह देखिए रेलवे की इंजीनियरिंग की टीम भी यहाँ लगी है, एक एक चीज़ को ऑब्जर्व कर रही है, इसकी मार्किंग कर रही है। ये रेलवे की पूरी आईओडब्ल्यू की टीम यहाँ मौजूद है और ऐसे में रेलवे, जीआरपी, आरपीएफ, रेलवे के ऑफिसर सब इसमें युद्ध स्तर पर जुटे हैं ये पता लगाने के लिए कि फैक्ट क्या।
हम्म
और इन सब के बीच एक सबसे बड़ा अपडेट ये आ रहा है कि पुलिस ने शिवराजपुर थाने में एफआईआर।
तो हमारे सहयोगी अमित जी लगातार इस खबर पर बने हुए हैं, ग्राउंड जीरो से रिपोर्टिंग कर रहे हैं और मौके पर ही मौजूद है, दिखा रहे हैं किस तरह से जो साजिश रची गई थी उसका उसे नाकाम करते हुए यहाँ पर आरपीएफ ने एक बड़ी कामयाबी हासिल की है। बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी देने के लिए। अमित गंजू हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़े हुए थे।